बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिदरा इस्लामियात लाज़मी के लिए। तो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है Rawadari. चलिए बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इस टॉपिक के बारे में जानते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, हमारा आज का टॉपिक है Rawadari. मैंने आपके टॉपिक को, आपके चैप्टर को कुछ पॉइंट्स में बोर्ड के ऊपर लिखा है, सो that हम उन पॉइंट्स को एक्सप्लेन करें और Rawadari के बारे में पढ़ें। हमारा पहला पॉइंट है जी कि Rawadari के लग़वी मायनी, यानी Rawadari क्या है, Rawadari को हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो Rawadari के लग़वी मायनी है लिहाज करना। जब हम किसी चीज़ को बर्दाश्त करते हैं, जैसे अगर कोई बात हमारे ऐन मुताबिक नहीं है लेकिन हम लिहाज में उस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं, उस बात को बर्दाश्त कर रहे हैं, तो उस चीज़ का मतलब होता है Rawadari. Rawadari का मफहूम। अब Rawadari के मफहूम को हम ऐसे देखते हैं कि इस्लाम, इस्लाम हमारा बहुत ही प्यारा मज़हब है, क्योंकि हम मुसलमान हैं, इसलिए हमारा मज़हब क्या है बच्चों? इस्लाम। लेकिन क्या ये अच्छी बात है कि हम इस्लाम को जब फैलाना शुरू करें तो हम ज़बरदस्ती और जबर के साथ दूसरों तक पहुंचाएं, उनको कहें कि नहीं, अगर तुम्हारा मज़हब कोई और है तो तुमने लाजमी है कि तुमने इस्लाम ही कबूल करना है। बिल्कुल भी नहीं। हमें चाहिए कि हम Rawadari के साथ, यानी बहुत लिहाज के साथ, बहुत मोहब्बत के साथ अपने इस्लाम दीन को फैलाएं। इस्लाम की रोशनी में Rawadari. इस्लाम की रोशनी में Rawadari क्या है? इस्लाम की रोशनी में Rawadari ये है कि जब आप दूसरे मज़ाहिब के लोगों को इस्लाम यानी दीन इस्लाम के बारे में बताएं तो उसके बारे में अच्छी बातें बताएं। कोशिश करें कि लोगों तक पॉजिटिव बातें जो हमारे इस्लाम के बारे में हैं वो पहुंचें, क्योंकि अगर हम किसी के साथ ज़बरदस्ती करेंगे कि तुम ईसाई हो या तुम हिंदू हो या तुम किसी और रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हो, किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखते हो, तुम्हारा दीन तो अच्छा है ही नहीं, दीन तो सिर्फ हमारा अच्छा है, तो ऐसा नहीं है बच्चों। सबके अकीदे और तमाम मज़ाहिब की इज़्ज़त करनी चाहिए, क्योंकि हमारे अल्लाह ताला को ये चीज़ कतई तौर पे पसंद नहीं है कि अगर उसने हमें मुसलमान बनाया है तो हम किसी और मज़हब के बारे में गलत बात करें, किसी और अकीदे के बारे में गलत बात करें। जैसे कि Rawadari के बारे में इरशाद बारी ताला है, ला इकराहा फिद्दीन, हमारे अल्लाह ताला ने हमें ये चीज़ वाज़े तौर पे बताई है, ला इकराहा फिद्दीन, यानी हमारे दीन यानी हमारे इस्लाम में किसी भी किस्म का जबर नहीं है। हमें नहीं चाहिए कि हम दूसरे मज़ाहिब के लोगों को तंग करें कि नहीं तुम्हारा यहाँ खड़ा रहना या तुम्हारा हमारे मुल्क में रहना कतई तौर पे गलत है क्योंकि तुम मुसलमान नहीं हो। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए मुसलमान होने के नाते कि हम अच्छी बातें जो इस्लाम से रिलेटेड हैं वो दूसरे मज़ाहिब तक पहुंचाएं। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और इस बारे में मज़ीद जानते हैं। तो बच्चों इस बोर्ड पे हमने पढ़ा ला इकराहा फिद्दीन। मैंने ऑलरेडी इसका तर्जुमा आपको पिछले बोर्ड पर एक्सप्लेन किया, फिर भी मैंने ये चीज़, ये तर्जुमा यहाँ पर लिख दिया है। चलिए इसको पढ़ते हैं। दीन के मामले में कोई जबर नहीं, यानी दीन इस्लाम में किसी भी किस्म की ज़बरदस्ती का हुक्म नहीं है। आप प्यार से, आप पूरी नॉलेज के साथ दूसरे मज़ाहिब के लोगों तक अपना दीन इस्लाम पहुंचाएं, उनको बताएं कि हमारे दीन इस्लाम में हमें किन किन चीज़ों से रोका गया है, हमारे दीन इस्लाम में कितनी प्यारी प्यारी बातें बताई गई हैं और हर मर्द और ज़न को कितने ज़्यादा हकूक़ हासिल हैं। Rawadari का दायरा कार। Rawadari का इस्लाम में दायरा कार क्या है बच्चों? अब हम किसी चीज़ का लिहाज करते हैं, जैसे कि मैंने पिछले बोर्ड पर आपको इसके लग़वी मायनी बताए कि इसके लग़वी मायनी है लिहाज करना। तो बच्चों दीन इस्लाम में ये चीज़ बर्दाश्त तो है कि हम दूसरे मज़ाहिब को welcome करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर लोग किसी दूसरे मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं तो वो चोरी में भी मुलव्विस हों, वो झूठ भी बोलते हों, वो बुराई भी फैलाते हों और वो बेहयाई भी फैलाते हों। हमारे दीन में, हमारे इस्लाम दीन में ये चीज़ ख़ास तौर पर बताई गई है कि इस चीज़ को रोका जाए, मना किया जाए कि अगर हम ये चीज़ करेंगे तो हमारे अल्लाह ताला हमसे बहुत सख्त नाराज़ हो जाएंगे। दूसरों को दावत हक देना, दावत हक देना मायने दूसरों को इस्लाम की दावत देना कि आओ हमारे दीन इस्लाम को कबूल करो। इससे क्या होगा कि उनको हमारे दीन इस्लाम के बारे में मालूम पड़ेगा कि दीन इस्लाम तो बहुत मोहब्बत करने वाला मज़हब है, जिसमें किसी भी किस्म की नफ़रत का तो सवाल ही पैदा नहीं होता।
इस्लाम में जबर नहीं। तो बच्चों, ये वही बात आ गई कि दीन के मामले में कोई जबर नहीं। जब ये इरशाद हमारे अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि दीन के मामले में किसी भी किस्म का कोई जबर नहीं है, तो फिर कैसे हम जबर के साथ, ज़बरदस्ती के साथ दूसरे मज़ाहिब के लोगों को कहें कि नहीं, तुम ईसाई हो, तुम तभी यहाँ रह सकते हो अगर तुम मुसलमान होगे। बिल्कुल भी नहीं। Rawadari और Uswa e Husna. तो बच्चों, सबसे प्यारी एग्जाम्पल और सबसे अच्छी एग्जाम्पल हमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है कि एक बार उनके पास नजरान का एक वफद, ईसाइयों का वफद, उनके पास तशरीफ़ लेकर आया, जिनमें उनके मजहबी रहनुमा भी थे। तो हमारे प्यारे नबी ने उनको मस्जिद नबवी में ठहराया। तो ऐसे ही हमारे प्यारे आका उनके साथ बैठे तशरीफ़ फरमा थे। उन्होंने उनको इस्लाम की दावत दी, लेकिन उन्होंने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया। तो बच्चों, आपको क्या लगता है, हमारे प्यारे नबी ने उन पर ज़बरदस्ती की? बिल्कुल भी नहीं। उन्होंने उनको इजाज़त दी कि वो मस्जिद नबवी में ठहर सकते हैं और अपनी इबादत अपने अकीदे के मुताबिक वहाँ ठहर कर, वहाँ रह कर इबादत कर सकते हैं। Rawadari और Sahaba e Karaam. बच्चों, ये एग्जाम्पल मैंने आपकी टेक्स्ट बुक से ही ली है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में भी बैतुल मुक़द्दस के जो ईसाई थे उनको ये कहा गया कि तुम लोग आज़ादी से अपनी बातें कर सकते हो और तुम लोगों को किसी भी किस्म की रोकथाम नहीं होगी, कोई भी तुम लोगों को तंग नहीं करेगा कि तुम लोग इबादतें जो तुम लोगों के अकीदे हैं वो पूरी तरीके से परफॉर्म ना कर सको। चलिए बच्चों, आगे बढ़ते हैं और इस टॉपिक को क्लोज करते हैं। तो बच्चों, जैसे हमने पिछले बोर्ड पर पढ़ा Sahaba e Karaam, और मैंने एग्जाम्पल लिया आपकी टेक्स्ट बुक से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। वैसे ही एक और पॉइंट जो आपकी टेक्स्ट बुक में दिया गया है वो है जी हज़रत खालिद बिन वलीद से रिलेटेड। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब शाम फ़तह किया, तो जब जंग हुई और उन्होंने शाम फ़तह किया तो उन्होंने तमाम वहाँ पे रहने वाले ईसाइयों को ये बात कही कि तुम लोग बहुत सुकून से, बहुत आराम से और बहुत आज़ादी के साथ अपनी मजहबी अकीदे मना सकते हो। तुम लोगों पे किसी भी किस्म का कोई जबर नहीं किया जाएगा और कोई भी तुम्हें तंग नहीं करेगा कि तुम दीन इस्लाम की तरफ चलो।
इस्लाम अमन सलामती का दीन है। तो बच्चों, इस लाइन से आपको क्या पता चलता है कि इस्लाम अमन सलामती का दीन है, यानी इस्लाम हमें अमन सिखाता है, हमें बताता है कि प्यार मोहब्बत से रहो, हमें सिखाता है कि किसी पर ज़बरदस्ती ना करो, किसी पर जबर नहीं करो, कोशिश करो अपने दीन इस्लाम को अच्छे तरीके से लोगों में फैलाओ ताकि लोगों को पता चले कि दीन इस्लाम में किसी भी किस्म का जबर नहीं है और लोग ज़बरदस्ती किसी को भी दीन इस्लाम की दावत नहीं देते। सब प्यार मोहब्बत से बुलाते हैं अपने दीन की तरफ। मुसलमान चाहते हैं, हम चाहते हैं, आप चाहते हैं कि सब बहुत मोहब्बत के साथ दीन इस्लाम को कबूल करें। चलें बच्चों, हमारा ये टॉपिक यहीं तक। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में हम इस टॉपिक से रिलेटेड मश्क करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।